दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc third year fifth semester zoology के पेपर फर्स्ट का यूनिट फर्स्ट, जिसमें कि हम Paramecium से जुड़े हुए इसके Sexual Reproduction के बारे में जानेंगे। जैसा कि दोस्तों प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Paramecium में जो रिप्रोडक्शन होता है वो टू टाइप के होते हैं, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। और एसेक्सुअल में हमने बाइनरी फिशन के बारे में डिटेल से जाना था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैंने ऊपर आई बटन में और नीचे कमेंट बॉक्स में दे रखा है। उस लिंक पर क्लिक करके आप Paramecium के Sexual Reproduction को देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम Paramecium के Sexual Reproduction को जानेंगे। तो यदि हम Paramecium के Sexual Reproduction को देखें तो इसमें हमें पढ़ना है कंजुगेशन, ऑटोगेमी, इंडोमिक्सिस और साइटोगेमी। तो आज के इस वीडियो में हम कंजुगेशन के बारे में डिटेल से जानेंगे। और यदि आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा और बीच में कहीं भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आप वीडियो को अगर स्किप करते हैं तो आगे आने वाले जो टॉपिक हैं आपको अच्छे से समझ में नहीं आते। तो Paramecium में जो Sexual Reproduction है वो प्रायः कंजुगेशन के थ्रू होता है। तो ये जो कंजुगेशन होता है एक प्रकार से टेम्परेरी यूनियन होता है, यानी कि दो अलग-अलग टाइप के Paramecium आपस में कुछ समय के लिए एक दूसरे से जुड़ते हैं और जो माइक्रो न्यूक्लियर मटेरियल है, यानी कि जो छोटा वाला न्यूक्लियस है, उसके जो Genetic Material है उनका एक्सचेंज करते हैं। और जब न्यूक्लियर मटेरियल का एक्सचेंज होता है जल्द ही एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। और जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि Paramecium में बाइनरी फिशन जो होता है वो सबसे अधिक होता है, परंतु बाइनरी फिशन कुछ लिमिटेड समय के लिए होता है। तो जब तक Paramecium में Sexual Reproduction यानी कि कंजुगेशन नहीं होता तो आगे आने वाले दिनों में उनमें बाइनरी फिशन देखने को नहीं मिलता। तो बाइनरी फिशन होने के लिए Paramecium में कंजुगेशन होना ज़रूरी है। तो आइए समझते हैं कि Paramecium में जो Sexual Reproduction है जो कि कंजुगेशन से होता है वह किन प्रोसेस से होकर गुजरता है। तो सबसे पहला पॉइंट कह रहा है it differs slightly in different species of Paramecium, the following is related to Paramecium caudatum. कहने का मतलब यह है कि इसमें दो डिफरेंट स्पीसीज Paramecium के एक दूसरे के पास आते हैं, जिन्हें हम टू Paramecium या फिर प्री कंजुगेट्स कहते हैं, जो कि एक दूसरे से ओरल ग्रोव के किनारे से मिलते हैं। जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं ए वाले में कि दो डिफरेंट टाइप के Paramecium आपस में एक दूसरे से जुड़ते हैं, जिनमें कि डिप्लॉयड माइक्रोन्यूक्लियस पाया जाता है और ये एक दूसरे से ओरल ग्रोव के साइड से मिलते हैं। अब इसके बाद आप बी वाला देख सकते हैं, जिसमें कि लिखा हुआ है मियोसिस ऑफ माइक्रोन्यूक्लियाई, यानी कि जो इनमें जो छोटा वाला केंद्रक होता है उसमें मियोसिस होता है, जिससे कि फोर हैप्लॉयड माइक्रोन्यूक्लियाई बनते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि जब माइक्रोन्यूक्लियाई में मियोसिस होता है तो मैक्रोन्यूक्लियाई का क्या होता है, यानी कि बड़े वाले केंद्रक का क्या होता है। तो जो मैक्रोन्यूक्लियस होते हैं वह छोटे-छोटे फ्रेगमेंट में टूट जाते हैं और बाद में जाकर साइटोप्लाज्म में एब्जॉर्ब हो जाते हैं। वहीं चार माइक्रोन्यूक्लियाई की बात करें जो कि डिवाइड हुए हैं, तो जो फोर माइक्रोन्यूक्लियाई हैं उसमें से जो थ्री डाटर माइक्रोन्यूक्लियाई होते हैं वो डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, यानी कि ख़त्म हो जाते हैं, और केवल एक जो माइक्रोन्यूक्लियाई है वही बचता है। तो सी वाले फिगर में आप देख सकते हैं दो अलग-अलग Paramecium में जो चार-चार माइक्रोन्यूक्लियाई थे, उन चार माइक्रोन्यूक्लियाई में से तीन जो है वो डिसअपियर हो गए, केवल एक सिंगल माइक्रोन्यूक्लियाई बचा हुआ है। अब डी में क्या होता है, अब डी में देखेंगे कि जो सिंगल माइक्रोन्यूक्लियाई बचा है अब उसमें डिवीज़न होगा। कौन सा डिवीज़न होगा? माइटोसिस। अब जब माइटोसिस डिवीज़न होगा तो एक माइक्रोन्यूक्लियाई से बन जाएंगे दो माइक्रोन्यूक्लियाई, जैसा कि आप ई वाले फिगर में देख सकते हैं। तो ये जो दो न्यूक्लियाई बनते हैं माइटोसिस से, वो जो दोनों होते हैं वो अनइक्वल डाटा न्यूक्लियाई होते हैं, जिसे हम बोलते हैं प्रो न्यूक्लियाई या फिर गैमिट न्यूक्लियाई। अब होता क्या है कि जो दो बने हुए गैमिट न्यूक्लियाई वो अनइक्वल साइज़ के होते हैं, ठीक है। अब जो अनइक्वल साइज़ के होने की वजह से जो स्मॉलर होता है वह मेल प्रो न्यूक्लियाई कहलाता है, और जो साइज़ में बड़ा होता है वो स्टेशनरी फीमेल प्रो न्यूक्लियाई कहलाता है। तो मेल न्यूक्लियाई को हम मेल माइग्रेटरी प्रो न्यूक्लियस कहते हैं, क्योंकि रीज़न इसका ये है कि ये जो होता है ये मोटाइल होता है, जबकि जो फीमेल प्रो न्यूक्लियाई है वो नॉन मोटाइल होता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं स्टेशनरी फीमेल प्रो न्यूक्लियाई। तो नीचे आप ई वाले फिगर में देख सकते हैं कि कैसे दो माइक्रो न्यूक्लियाई में से एक माइक्रो न्यूक्लियाई एक दूसरे से एक्सचेंज होता है, यानी कि एक Paramecium का जो मेल माइग्रेटरी प्रो न्यूक्लियाई है वो दूसरे में चला जाता है और जो दूसरे का होता है वो पहले वाले में चला जाता है। अब इस तरह से होता क्या है कि एक Paramecium का जो मेल होता है वो दूसरे Paramecium के फीमेल के साथ, और जो दूसरे वाले का मेल गैमिट होता है वो पहले वाले के फीमेल न्यूक्लियाई के साथ जाकर फ्यूज़ करता है, और जब ये फ्यूज़न होता है उसी को हम बोलते हैं सिनगैमी। तो यहाँ पर फ्यूज़न हुआ, तो आप देख सकते हैं एफ वाले में कैसे फ्यूज़न होता है, दो अलग अलग कलर से दिखाया गया है, एक ग्रीन से एक रेड से, यानी कि मेल जो है वो ग्रीन से दिखाया गया और फीमेल जो है वो रेड से। तो इस तरह से मेटिंग होता है जिसको हम बोलते हैं सिनगैमी। तो आप जी वाले में देख सकते हैं लिखा है the two micro nuclei fuse. क्योंकि आपने देखा था कि ऊपर की ओर जो ये न्यूक्लियाई बने थे ये मियोसिस से बने थे, इसलिए इसमें हैप्लॉयड नंबर ऑफ क्रोमोसोम था। अब हैप्लॉयड हैप्लॉयड दो माइक्रो न्यूक्लियाई आपस में मिलेंगे तो क्या बन जाएगा, डिप्लॉयड। अब ये जो डिप्लॉयड न्यूक्लियाई है इसमें तीन बार माइटोसिस डिवीज़न होगा, जिसे कि आठ माइक्रो न्यूक्लियाई बनेंगे, जैसा कि आप एच वाले फिगर में देख सकते हैं। तो जैसे डिप्लॉयड है तो पहली बार माइटोसिस हुआ तो एक से दो, दूसरी बार हुआ तो दो से चार और तीसरी बार हुआ तो चार से आठ। तो इस तरह से तीन बार जब माइटोसिस डिवीज़न होता है तो कुल आठ न्यू माइक्रो न्यूक्लियाई बनते हैं। अब इन आठ में से चार जो माइक्रो न्यूक्लियाई होते हैं वो फोर मैक्रो न्यूक्लियाई में बदल जाते हैं, यानी कि चार नए बड़े वाले न्यूक्लियस बनते हैं। अब बात आती है कि जो पुराना वाला मैक्रो न्यूक्लियस था वो क्या हुआ, तो जो पुराना वाला यानी कि जो ओरिजिनल माइक्रो न्यूक्लियस था वो डिसअपियर हो जाता है, वो ख़त्म हो जाता है। तो आई वाले फिगर में आप देख सकते हैं लिखा है four micro nuclei become macro nuclei, और ऊपर की ओर देख सकते हैं लिखा हुआ है the original macro nucleus disintegrate, यानी कि उसका जो खुद का पुराना वाला माइक्रोन्यूक्लियस था वो ख़त्म हो गया। तो इस तरह से देखा जाए तो Paramecium के अंदर चार माइक्रोन्यूक्लियाई और चार मैक्रोन्यूक्लियाई हैं, यानी कि आठ में से चार मैक्रोन्यूक्लियस में बदल गए और जो चार पहले थे वो ऑलरेडी माइक्रोन्यूक्लियस थे। अब होगा क्या कि इस Paramecium में होगा बाइनरी फिशन, यानी कि दो बार बाइनरी फिशन होगा। तो एक बाइनरी फिशन में दो Paramecium बनते हैं, तो जब दो बार बाइनरी फिशन होगा तो दो से कितने हो जाएंगे, चार। तो आप जे वाले फिगर में देख सकते हैं कि चार नए Paramecium बने। अब चूंकि Paramecium में चार माइक्रो और चार मैक्रो न्यूक्लियस थे, तो चारों नए Paramecium में एक एक माइक्रो और एक एक मैक्रो न्यूक्लियस चले जाते हैं और इस तरह से चार नए Paramecium का निर्माण होता है। तो आप देख सकते हैं जे के ऊपर जो फिगर है उसमें आपको Paramecium के अंदर माइक्रो और मैक्रो न्यूक्लियाई दिखाई देंगे और एक नया Paramecium का फॉर्मेशन हो जाता है। तो पीछे मैंने जो भी बातें बताई थी वो लिखा हुआ है। तो जैसा कि मैंने आपको यहाँ तक बताया था कि मेल जो होता है वो मेल माइग्रेटरी प्रोन्यूक्लियस कहलाता है, क्योंकि वो माइग्रेट करता है एक स्थान से दूसरे, यानी कि एक Paramecium से दूसरे Paramecium में जाता है। जबकि जो फीमेल वाला प्रोन्यूक्लियस था वो माइग्रेट नहीं होता, वो उसी में रह जाता है, इसलिए उसे हम बोलते हैं स्टेशनरी फीमेल प्रोन्यूक्लियस। अब दोनों Paramecium के जो मेल माइग्रेटरी प्रोन्यूक्लियस हैं वो एक्सचेंज होते हैं और जाकर फीमेल प्रोन्यूक्लियस के साथ जुड़ जाते हैं और फॉर्मेशन करते हैं जाइगोट न्यूक्लियस का, जिसे हम सिनकैरियन भी कहते हैं।
तो ये जो जाइगोट न्यूक्लियस होता है ये हो जाता है डिप्लॉयड। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये जो जाइगोट बना है इसमें दो डिफरेंट स्पीसीज़ के या दो डिफरेंट न्यूक्लियाई आपस में जुड़ते हैं और इस वजह से हम इसको हम बोलते हैं एम्फीमिक्सिस। और ये जो जाइगोट का न्यूक्लियस है इसे बोला जाता है एम्फी न्यूक्लियस। तो जब दो Paramecium आपस में जुड़ते हैं तो जुड़ने के 12 से 48 घंटे बाद ये एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और जब ये अलग होते हैं तो इसे हम बोलते हैं एक्सोकंजुगेट्स। और जैसा कि मैंने बताया था कि जो एक एक्सोकंजुगेट है यानी कि जिसके अंदर जाइगोट बना है, जाइगोट तो दोनों में बनेगा। अब जाइगोट बनने के बाद उसमें थ्री टाइम डिवीज़न होता है, थ्री रैपिड डिवीज़न होता है, जिससे कि आठ न्यूक्लियाई बनते हैं। आठ में से चार जो होते हैं वो माइक्रो न्यूक्लियाई में बदल जाते हैं और चार मैक्रो न्यूक्लियाई में बदल जाते हैं। अब इसके बाद होता क्या है कि ये जो एक्सोन्यूक्लिएट है यानी कि ये जो Paramecium है इसमें दो बार बाइनरी फिशन होता है, जिसके थ्रू चार नए Paramecium बनते हैं और चारों में एक एक माइक्रो न्यूक्लियाई और एक एक मैक्रो न्यूक्लियाई चला जाता है और इस प्रकार से बन जाता है नया चार Paramecium. तो इस तरह से Paramecium के अंदर Sexual Reproduction Conjugation होता है। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एक या एक से अधिक बार ज़रूर देखिएगा। बार-बार उसको स्टेप को आप समझेंगे तो आपको जो Paramecium का जो कंजुगेशन वाला रिप्रोडक्शन है तभी वो समझ में आ पाएगा। ठीक है, फिगर को ध्यान दीजिएगा, फिगर में जो बातें मैंने बताई हैं उसको समझने की कोशिश करिएगा। ठीक है, और अगर बातों को ध्यान से सुनते हैं तो आपको पूरा जो कंजुगेशन का प्रोसेस है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले न्यू वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।